निरियापक मुनी पुंगव श्री सुधा सागर जी महाराज ससंग के सानिध्य में समय सार प्रिशिक्षण शिविर का आयोजन चल रहा है समूझे भारत के गुरुभक्त शिविर में से भागिता कर समय सार का गुण सिक्षण प्राप्त कर रहे हैं समय सार प्रसिक्षर शिवर के दूसरे दिन 30 अक्टूबर को निर्यापक श्रमण मुनी पुंगव श्री सुधा सागर्जी महाराज के सानेध में शिवरार्थी आध्यात्मिक गुरू से आध्यात्मिक ग्रंद का स्वाध्याय कर रहे हैं। प्रातकाल की बेला में गुरू के चर्णों में शीश नवाकर शिवरार्थी अपने दिन की शुरुवात कर रहे हैं। तो हमारा गलत मारग है ये तो अशुभुपियोग है यदि हमें शुद्धुपियोग को प्राप्त करना है तो शुभुपियोग में लगो और शुभुपियोग का अनुसरण करके आज हम यहाँ पर बैठ चुके हैं मुझे कल से बहुत भाय था कि कैसे प्रवचन होगा लेकिन किसी रहा है किसी जगा मैंने एक बात सुनी थी यदि आप सुदासागर महराच के भत्तो तो डरने का क्योंकि यदि आप सुदा सागर महराज का नाम ले लोगे और उनके नाम को थोड़ा सा उल्टा करके देख लो तो सुदा का क्या बन जाएगा धासू और तुम बिल्कुल धासू प्रवचन करना मेरे मित्रगर भी कह रहे थे कि डरने की कोई बात नहीं है अरे तना बड़ा म समय सार प्रसिक्षर शिविर के मध्य सभी गुरु भक्तों को मुनि पुंगश्री के मंगल प्रवचन सुनने का भी सोभाग्य प्राप्थ हो रहा है मुनि श्री ने कहा कि बिगारने वाला कोई और नहीं हम अपनी भूल से ही बिगड़ते हैं पुझवर कहते हैं होगा वही जो आत्मा को मंजूर है हम एक बार रिमोर्ट कंट्रोल सारी दुनिया को जो कुछ भी है सब हमारे हाथ में है जो भी बिगड रहा है हमने बिगारा है जो भी बनेगा हम से बनेगा बिगारने वाला मेरी जिंदगी को कोई दुनिया की अब बिगार नहीं सकते किसी में तागद में हमने भूल से ही हम बिगड़ते तो पहला निरना तो समय सार पड़ते शमय ये करें कि दुनिया का मैं सर्व सक्ति मान व्यक्तित हूं द्रब्रू दुनिया का सबसे पवित्र आदमी मैं हूं अपने को शाबाशी दो आग्रा की धरापड चल रहे निर्यापक श्रमण मुनी पुंगवश्री सुधा सागर्ची महाराज का वर्शययोग हर दिन नए आयाम छू रहा है समय सार प्रस्रिक्चन शिवर में विद्वान विदूशिया आध्यात्मिक ग्रंथों का स्वाध्याय कर रहे हैं 29 अक्टूबर से शिरू हुआ समय सार प्रस्रिक्चन शिवर 10 नवंबर तक चलेगा जैन फोकस के लिए आग्रा उतरप्रदेश से इंदू शर्मा की रिपोर्ट कि अध्याओ प्रस्रिक्चन शिवर प्रस्रिक्चन शिवर तक चलेगा